नमस्कार, मैं हूं Sanjeev Trivedi और मेरे साथ Sukesh Ranjan. आज शुक्रवार का दिन Bihar में रैलियों का सुपर फ्राइडे था। आप देखिए तो Bihar भर में बड़े बड़े नेता हर जगह अपनी अपनी रैलियां करते हैं और एक मान्यता है कि बड़े नेता आते हैं और रैलियां करते हैं तो माहौल बनता है। फायदा कितना होता है ये तो समय बताएगा, लेकिन फिलहाल माहौल तो ज़रूर बन जाता है। और इस रैली में और इसके आसपास जो बहस है, अब वो ये जताने की कोशिश की जा रही है कि देखिए पंद्रह साल तो बीत गए नीतीश जी के, क्या मिला, हमें मौका दीजिए, हम नए हैं। तेजस्वी का जो कैंप है वो ये कह रहा है। वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री हों या नीतीश कुमार हों, इन सबों ने मिलकर के जो बात आज कही है वो यही कि देखिए जंगल राज था और यात्रा वहां से लेकर यहां तक पहुंची है। हो सकता है कमियां हों, लेकिन जंगल राज से तो बहुत दूर निकल आए हैं। अब ये लग ये रहा है कि जंगल राज की तोहमत को दोबारा एक्सेप्ट करने के लिए सुकेश तैयार इसलिए तेजस्वी नहीं है क्योंकि तेजस्वी कहना ये चाहते हैं कि देखिए वो सारी बातें पुरानी हैं, मैं नया हूं और मेरी बात पर यकीन करिए। कहीं ना कहीं आंशिक रूप से उस बात को वो स्वीकारते भी नजर आते हैं जो उस पंद्रह साल के बारे में कही जाती हैं जिसमें उनके पिता और उनकी माता का राज था Bihar में, वो मुख्यमंत्री थे। ये नए पुराने की कहीं ना कहीं कंपटीशन बनाई जा रही है कि नई चीजें नया व्यक्ति लेकर के आएगा और ये पुराने हैं क्योंकि ये पंद्रह साल शासित कर चुके।
संजीव, मुझे लगता है कि तेजस्वी उस पिच पे खेलना ही नहीं चाहते। वो क्रिकेटर रहे हैं, उन्होंने अपनी पिच खुद बनाई है। उन्होंने थोड़ा इसको कॉन्टेक्स्ट में देखिए, मैं इसको ऐसे देखता हूं कि जो आपने चर्चा की कि उन्होंने स्वीकारा भी इसको एक लहजे में, हाँ स्वीकारा। पहले इन चुनाव प्रचार के दौरान तेजस्वी उस पिच पे नहीं गए हैं। तेजस्वी ने एक नई पिच बनाई, वो पिच क्या है? वो रोजगार की पिच है। और वो एक मुद्दा, वो दस लाख, वो जो रेजोनेट करके उनके पास आ रहा है ना, वो जो ध्वनि आ रही है जनता से, उससे उत्साहित है वो। इस कोरोना काल में जबकि राष्ट्रीय स्तर पे नौकरियों का जाना एक बड़ी त्रासदी के तौर पे देखा जा रहा है, नई नौकरियां नहीं हैं, नौकरियां गई हैं, जो नौकरियां मिली हैं वो उस तरीके की नहीं है। तेजस्वी ने जो दस लाख सरकारी नौकरियों का वादा किया है वो उससे डिगना नहीं चाहते हैं। वो मैं कह रहा था कॉन्टेक्स्ट में देखिए आप, पहले उन्होंने खुद को स्वघोषित उम्मीदवार बनाया। वो चैलेंजर की तरह जिसको बनाए जाने की कोशिश एन डी ए की तरफ से थी कि तेजस्वी सामने आएंगे तो लड़ाई आसान हो जाएगी, तेजस्वी ने उसको स्ट्रेंथ बनाया कि नहीं मैं लड़ूंगा, जो आप कह रहे हैं नया, वो नए विजन के साथ उन्होंने अपने आप को दिखाया कि मैं नए नए विजन के साथ हूं। वो कह रहे हैं नीतीश कुमार को, वो थक गए हैं, उन्होंने हाथ खड़े कर दिए, अब थकावट नजर आने लगी है उनमें, वो पुराने जनरेशन के आदमी हैं।
हम्म हम्म
हाँ, आपने बताया कि उन्होंने कहा कि वो ऐसा लगा जैसे वो ब्लैक एंड व्हाइट डेज के हैं और ये जो है वो आईपैड ज़माने के नेता हैं।
हम्म हम्म
तो उन्होंने उस लेगेसी को लेके तो वो चले, लेकिन वो लालू यादव को धीरे से उन, उस साये से अलग होना चाहे, उससे हट गए, पोस्टर पे अकेले आ गए, नौकरियों के मुद्दे के साथ आ गए। ये तमाम चीज़ें आर जे डी के लिए नई थी। वो नई एक विजन के साथ आर जे डी को लेकर चलना चाहते हैं। उनको मालूम है कि एम वाई कॉम्बिनेशन ये स्टैग्नेट कर गया है, इससे इससे आगे बढ़ने की ज़रूरत है, तो उससे आगे वो चले हैं। मैं देख रहा था सुबह में कि आ, जैसे पिछली बार नीतीश कुमार चैलेंज करते आते थे नरेंद्र मोदी को, जब नरेंद्र मोदी वहां पहुंचने वाले होते थे। मैं आज सुबह इस आ, तलाश में था कि उनके पहुंचने के पहले, प्रधानमंत्री की पहली रैली के पहले तेजस्वी क्या कहते हैं, और मेरी उम्मीदों के मुताबिक उन्होंने पहला ट्वीट किया, आशा है प्रधानमंत्री जी आज बिहारवासियों को बताएंगे कि शिक्षा, स्वास्थ्य, नौकरी, रोजगार, कृषि, उद्योग जैसे क्षेत्र में बिहार के पंद्रह बिहार पंद्रह वर्षों से जे डी यू बी जे पी सरकार के बावजूद राष्ट्रीय औसत के सबसे निम्नतम स्तर पर क्यों है। चालीस में से उनतालीस एम पी देने वाले बिहार को एन डी ए ने बेरोजगारी के सिवा क्या दिया है। प्रधानमंत्री के लैंड करने के पहले इस सवाल से उनको रूबरू करा दिया उन्होंने। ये नीतीश कुमार ने पिछली बार स्ट्रैटेजी अपनाई थी कि प्रधानमंत्री पहुंचे उसके पहले ये सवाल उठाइए। इस सवाल को प्रधानमंत्री ने एड्रेस नहीं किया है। नौकरी के वो प्रधानमंत्री भी उनके टर्फ पे जाना चाहते नहीं थे, तो प्रधानमंत्री ने इस सवाल को एड्रेस नहीं किया। तो अब उनका शाम में आप देखेंगे कि इस बारे में कुछ आएगा बयान कि भाई क्या है, नौकरियों के बारे में तो नहीं कहे, हम तो नौकरियों की बात कर रहे हैं, ये लेके आए हैं रोजगार और पकौड़ा को भी रोजगार कहते हैं ये तो। हम्म तो इसको इस ये नैरेटिव बनाने की कोशिश होगी।
हाँ, ये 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 बात थी।
वो डिगना नहीं चाहते हैं, वो अपने आप को उस जनरेशन का बताना चाहते हैं जिस जनरेशन के लोग करीब दो से ढाई करोड़ लोग पढ़ने के बाद भी बेरोजगारी से रूबरू है।
बिहार में अभी सबसे ज्यादा युवा पॉपुलेशन जो है वो वोटर के तौर पर मौजूद है और इसको कैपिटलाइज करने की कोशिश एक युवा करे वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है, जो कि हमें तेजस्वी यादव के प्रयास या चिराग पासवान के प्रयास में दिखा, या फिर युवाओं को उनके तरह का एजेंडा देकर के जिस तरह से नीतीश कुमार ने अपनी तरफ खींचने की कोशिश की है वो सफल होगा, देखना ये होगा। लेकिन आज प्रधानमंत्री के जाने के बाद तेजस्वी यादव ने जवाब दिया प्रधानमंत्री की तमाम बातों का। प्रधानमंत्री से उन्होंने सवाल किया कि देखिए ऐसा है कि आप हमें बताइए कि उन राज्यों में कितनी नौकरियां मिली हैं जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकारें फिलहाल हैं। उन्नीस लाख रोजगार देने की बात हो रही है, हम दस लाख नौकरी देंगे, सरकारी सरकारी नौकरी देंगे। ये नौकरी जो अपने आप में है सुकेश, ये ये एक चुभता हुआ सा एक एक शब्द है जो कि भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए ख़ास तौर पर इसको लगता है, क्योंकि ये कहीं उस तरफ दो करोड़ वाले लॉजिक की तरफ बार बार लेकर के जाना चाहते हैं। क्या ये जो नौकरी का जो चयन किया गया मुद्दे के तौर पर, और ख़ास तौर पर इस वक्त जबकि कोरोना से बहुत बिहारियों की नौकरी चली गई है, तो ये जानबूझ करके इसलिए चयन चयन किया गया ताकि उस दो करोड़ वाले वादे को भी इससे जोड़ दिया जा सके और एक नैरेटिव बिल्ड किया जा सके कि नौकरी ये नहीं दे सकते हैं, बाकी जिंदगी आपको जो भी ये दे सकते हैं। और क्या ये भारी पड़ रहा है?
देखिए, नौकरी एक मुद्दा तो है आज की तारीख में, उसने आर जे डी ने इसको मुद्दा बना दिया है, तेजस्वी यादव ने इसको मुद्दा बना दिया है। आ, आप कई बार ऐसा लगता है कि एन डी ए उनके टर्फ पे आ गई है खेलने। जब नीतीश कुमार को ये कहना पड़ा कि पैसे कहाँ से लाओगे भाई, आसमान से आएगा क्या, उस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है कि ये डुएबल नहीं है, ये लॉफ्टी आइडियाज़ हैं, क्योंकि इनको जानकारी नहीं है, इनको अनुभव की कमी है, तो वो वो सियासी पप्पू बनाने की कोशिश तेजस्वी को हो रही है। उससे भी तुलना हो रही है कि ऐसे ही न्याय योजना लेकर आए थे राहुल गांधी कि बहत्तर हजार रुपया गरीब परिवार को साल भर में मिल जाएगा, छह हजार रुपया महीना मिलेगा। प्रधानमंत्री ने रियलिस्टिक बात थी वो की, वो छह हजार रुपया सालाना दे रहे हैं किसानों को, तो जो हम कर सकते हैं वो हम करेंगे, हम रोजगार के अवसर पैदा करेंगे। अब जनता या तो इस बात को ले ले कि वो आत्मसात कर ले। पिछले कुछ सालों में संजीव ये हुआ है, हमारे आपके ज़माने में ऐसा था कि पढ़ाई लिखाई के बाद जो पहली प्राथमिकता थी कोई सिविल सर्विसेज देता, वो हो सकता है सिविल सर्विसेज के लायक तैयार नहीं हो पाया तो वो पी ओ का एग्जाम देगा, वो बैंक में नौकरी चाहेगा, वो एल आई सी में नौकरी चाहेगा, मतलब वो सरकारी जैसी कोई नौकरी जिससे उसका सारा जीवन निकल जाए। ये बिहार की मानसिकता होती थी। बिहार में बिहार के लड़के, बिहार के पेरेंट्स ऐसा चाहते थे। धीरे धीरे होराइजन बड़ा हुआ, वो बाकी नौकरियों की तरफ भी गए हैं। तो नौकरी को ऐसे पकड़ लिया है तेजस्वी यादव ने, जो कई बार मजबूर कर रहा है बी जे पी को, जे डी यू को कि उसके प्लैंक पे आके खेले। लेकिन क्या ये समझाने में कामयाब हो जाते हैं लोगों को कि नौकरियां लिमिटेड हैं, ये आप भी अब समझने लगे हैं, आपके बच्चे अब सरकारी नौकरियों में नहीं है, सरकारी नौकरियां कम पड़ी हैं, सरकारी नौकरियां कम हुई हैं, लोग ज़्यादा हुए हैं, नौकरियों की जो जो अब उसका उसका जो आयाम है वो बड़ा हुआ है, इसलिए हम उस तरफ देख रहे हैं और एक ऐसा आपको ख्वाब दिखाया जा रहा है जो कि पूरा नहीं होने वाला है।
हम्म
तो इसको दूसरी तरफ से बनाने की कोशिश है, गढ़ने की कोशिश है। अब देखते हैं कि किसमें किसको ज़्यादा कामयाबी मिलती है।
जी बिल्कुल। देखिए, दो करोड़ नौकरी हर साल देने का जो वादा था उस वक्त ये स्पष्ट नहीं हो पाया कि बात रोजगार की हो रही है और जाहिर है कि ये एक तोहमत के तौर पर लग गया। लगातार बीजेपी एन डी ए को इन सवालों के दरमियान रहना पड़ता है और उस सवाल को यहाँ पर बिहार में भी रिपीट किया जा रहा है। पर एक हकीकत तो है कि दो करोड़ नौकरी बहुत आसान नहीं है सरकारी देना, किसी को नहीं दी जा सकती है, ये हकीकत है। पर साढ़े चार लाख अगर नौकरी खाली है, पद रिक्त है बिहार में, तो वो भी तो अपराध है। और इस अपराध का अगर कोई राजनीतिक इस्तेमाल करता है तो वो गलत क्या करता है। सवाल ये भी है कि अगर साढ़े चार लाख रिक्त पद हैं जो कि प्लान्ड और नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर के तहत साफ दिखाई पड़ते हैं, बने हुए हैं, जिनको भरा जा सकता था, तो जाहिर है कि उससे ज़्यादा पद और सृजित किए जा सकते थे और नौकरियां दी जा सकती थी। अपने आप में ये बहस का मुद्दा है और इस बहस को बहुत तरीके से वहां पर लोगों के बीच पहुंचाया है ऑपोजिशन ने और बहस हो भी रही है। पर दूसरा प्रश्न है, बहुत बड़ा प्रश्न है, और वो ये प्रश्न है कि आखिरकार बिहार की नब्बे के दशक में जो स्थिति थी, कानून व्यवस्था की स्थिति, कहीं ना कहीं रो, रोजगार से इतर शिक्षा की जो स्थिति है, शिक्षा ही नहीं हो पा रही थी तरीके से। तीन तीन चार चार साल में ग्रेजुएशन की बात सोचना भी कहीं ना कहीं बेमानी सा हो गया था। उस दौर से निकलकर इस दौर में पहुंचना जहां रोजगार की बातें हो सके, जहां कानून व्यवस्था समस्या न रह जाए और दिन रात लोगों का चलना बहुत मुश्किल नहीं हो जाए। सुकेश, ये उपलब्धि क्या पिछले ही चुनाव तक अपने आप में उपलब्धि दिख रही थी? क्योंकि फिजा बदली है, हम नहीं है वैसे, ऐसा तेजस्वी ने कहा, यानी कि कुछ था उस वक्त जो अब नहीं है। और ऐसे अगर मान लीजिए चीजों को लोगों ने देखा दो हज़ार पंद्रह तक और वो नीतीश की काबिलियत थी, आज वो काबिलियत कमजोर पड़ गई।
नहीं, देखिए, जो ये क्लास है वो बड़ा एस्पिरेशनल क्लास है और एक ह्यूमन नेचर भी है। पंद्रह साल का आपका लंबा शासन है, सिर्फ बी एस पी, बिजली, सड़क, पानी, लोग आगे बढ़ना चाहते हैं। ये कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड है, ये कनेक्टेड वर्ल्ड है, हर घर से कोई ना कोई बाहर है, दिल्ली में है, मुंबई में है, गुजरात में है कहीं, तो वो वहां की चीजों के बारे में अब ज्यादा जान रहा है, वो अवेयर ज्यादा हो रहा है, वो रोज बात करता है, सबके पास स्मार्टफोन है संजीव, अब तो वीडियो फोन पे बात करते हैं लोग। तो ये एक ऐसे युग में हम प्रवेश कर चुके हैं जब बिहार के सुदूर में एक बैठा व्यक्ति सूरत के बारे में जानता है, वो मुंबई के किसी कोने में थाने में बैठे हुए किसी अपने रिश्तेदार से बात करता है तो उसे लगता है कि दुनिया आगे बढ़ रही है, उसे और भी कुछ चाहिए, क्या स्टैग्नेट कर गया है। इसलिए मैं कहता हूं कि ये तीसरा टर्म जो नीतीश कुमार का है इसमें थोड़ी शिथिलता दिखती है। इसमें जो जो नीतीश कुमार की प्रोएक्टिवनेस थी दस साल तक, उसमें थोड़ी कमी आई है। उसको सिर्फ इस ये कह के आप पाट नहीं सकते हैं कि ये लैंडलॉक्ड स्टेट है, हमारे पास लिमिटेड एवेन्यूज़ हैं, हमारी भौगोलिक स्थिति ऐसी है कि हम बहुत ज़्यादा रोजगार सृजित नहीं कर सकते या फैक्ट्रियों को नहीं बुला सकते। ये जो आज आत्मनिर्भर बनाने की बात कर रहे हैं, ये पहले भी कर सकते थे, ये ये एक विजन हो सकता था और लोग उस पर यकीन करते। सरकारी नौकरियां लोगों को मालूम है, लोगों को ये समझ में आने लगा है कि बहुत सारी सरकारी नौकरियां नहीं है। हाँ, कोई देने को तैयार हो जाए तो लेने वाले तो बहुत है, ये लाखों युवा बेरोजगार है तो लेने वाले तो बहुत हो जाएंगे। तो चूंकि वर्ल्ड कनेक्टेड है इसलिए लोग बी एस पी से आगे बढ़ना चाहते हैं। आपको याद होगा दिग्विजय सिंह मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री थे, सड़क की स्थिति बहुत खराब थी, बिजली की स्थिति बहुत खराब थी, तो बी एस पी एक बनाया गया था, बिजली सड़क पानी तीनों में से कुछ भी नहीं है। हम उस दौर से आगे निकल चुके हैं। इसको लोगों ने अब ये समझ लिया कि हमारी राइट है। पहले इसको लग्जरी समझा जाता था। अगर सड़क, मुझे ही याद है कि मैं अगर पटना से अपने गांव की तरफ बढ़ूं तो वो महज कुछ किलोमीटर था, लेकिन सड़कों की स्थिति बहुत खराब थी। आज उस सड़क पे यह बात हकीकत है कि मैं सौ की रफ्तार में गाड़ी दौड़ाते हुए जा सकता हूं। तो वो सड़कें तो बनी है, लेकिन क्या हमने वो वो वही अचीवमेंट है, क्या हमने उसी को अचीवमेंट मान लिया है? वो आज भी यही बताया जा रहा है। और फिर वो पुराना पंद्रह साल याद कराया जा रहा है जिसकी चर्चा आपने की है। वो वो समय ठीक नहीं था। वो समय अगर खराब ना होता तो लालू यादव की ऐसी स्थिति ना होती, तो उसके लिए तो उनको पेनलाइज किया जा चुका है, एक बार नहीं तीन बार। अब वो बार बार आके बताना चाहते हैं तेजस्वी, उन्होंने पब्लिकली इस बात को माना भी, कुछ गलतियां हुई होंगी, जिसको आरजेडी आरजेडी के लोग कहते हैं कि दरअसल जब आ, ऐसे लोगों को वॉइस मिली, आवाज़ मिली जिनकी आवाज़ दबाई गई थी, और जब वो असर्ट करने लगे तो इसको जंगल राज की तरह देखा गया। लेकिन ये कोर्ट की टिप्पणी थी, तो आप इससे बच भी नहीं सकते हैं। और ये हम आप बिहार से आते हैं, स्थिति खराब थी, लॉ एंड ऑर्डर बिल्कुल चरमराई हुई स्थिति थी।
हम्म
आपके हमारे पेरेंट्स परेशान होते थे अगर देर रात तक आप बाहर हैं तो शाम से आपकी ढूंढाई होने शुरू हो जाती थी कि घर पहुंचा कि नहीं पहुंचा। तो उसको जब आप याद करेंगे तो ऐसा लगेगा कि शायद यही राज बेहतर है। तो इसीलिए बार बार उसको याद कराया जाता है और तेजस्वी उससे बच के निकलना चाहते हैं। वो उसको इशू नहीं बनने देना चाहते, वो उस टर्फ पे नहीं जा, जा, जाना चाहते, वो लालू यादव का पोस्टर भी नहीं चाहते। लालू यादव का रहना आ, शायद स्ट्रेंथ के साथ ये वीकनेस भी होता। लालू यादव का पिक्चर में न रहना हो सकता है उनके स्ट्रेंथ के तौर पे काम कर रहा होगा कि उनके प्रति जो सिंपैथी रखने वाले लोग हैं वो सिंपैथी में उनको वोट देंगे, लेकिन उनका न रहना कम से कम वो आ, इस बात को और हैमर करने से बच रहे हैं लोग। हालांकि आज प्रधानमंत्री भी ने भी उस काल की याद कराई।
हम्म
तो वो वो एक ऐसा पीरियड है जिसको रब ऑफ करना आर जे डी के लिए बहुत मुश्किल होता है।
और इसीलिए शायद तेजस्वी हमेशा उस तरह की बात करते हैं जिसमें सब कुछ आधुनिक लगे। वो पुराने वाले हम नहीं हैं, पुराने वाले दरअसल नीतीश जी हैं, ये बताने की कोशिश की जाती है। हम तो नए वाले हैं जो कह रहे हैं कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ काम करना चाहते हैं। वो ये कह रहे हैं कि ये लोग तो कलर टीवी है, ब्लैक एंड वाइट टीवी हैं, हम तो आपको चौबीस इंच का कलर टीवी ला करके उस तरह का तस्वीर हम आपके सामने रखना चाहते हैं। अब कितना विश्वास किया जाएगा और क्या जाति प्रधान समाज जो है हमारा, उसमें ये बातें असर कर पाएंगी, या फिर जातीय मुलम्मे के साथ ये नौकरी और फैक्ट्री, ये बातें भी इस बार जम करके अपना भूमिका निभाएंगी। ये तमाम बातें जो हैं अब धीरे धीरे क्रिस्टलाइज होती चली जा रही हैं। हाँ, ये ज़रूर है, जैसा कि सुकेश कह रहे हैं, प्रधानमंत्री को भी याद दिलाना पड़ा कि बहुत बुरी स्थिति थी पहले, अब नहीं है। वो पंद्रह साल जो बीता है, उस पंद्रह साल पे नहीं, पिछले पंद्रह साल की बात याद दिलाना प्रधानमंत्री का साफ बताता है कि शायद नीतीश जी का चेहरा अब उतना ओजस्वी नहीं दिखा जितना कि शायद दो हज़ार पंद्रह या दो हज़ार दस में दिखा था। हम यहीं ख़त्म करेंगे आज, बस इतना ही। हमें दीजिए इजाज़त, अपना साथ सहयोग बनाए रखिए, क्योंकि अब यहाँ से शुरू हो रहा है वो क्लाइमेक्स जिसका हम सब इंतज़ार कर रहे हैं। बस कुछ दिन प्रथम चरण के चुनाव के वोट पड़ने में, और देखना है कि उसके बाद आगे धीरे धीरे होता है क्या। नमस्कार।